अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5। Sine 30 plus tan 45 minus cosec 60 बटा सेक 30 प्लस कॉस 60 प्लस कॉट 45 का हमें मान निकालना है। इस तरह का क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में 2 नंबर के लिए इंपॉर्टेंट है और हर साल एक न एक क्वेश्चन इस प्रकार का एक पूछा ही जाता है। तो इसके लिए हमें त्रिकोणमितीय मानों का मान को याद होना चाहिए, त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान। तो साइन 30 का मान 1/2 होता है प्लस tan 45 का मान 1 होता है माइनस कॉसेक 60 डिग्री का मान 2/√3 होता है बटा है तो बटा सेक 30 का मान 2/√3 होता है प्लस कॉस 60 का मान 1/2 होता है प्लस तो प्लस कॉट 45 का मान 1 होता है। अब हम क्या करते हैं, इसके हर में 1 मान लेते हैं और यहां भी इसके हर में 1 मान लेते हैं और अब इसे हल करेंगे। अब हम 2, 1 और √3 का एलसीएम करेंगे तो मिलेगा 2√3। 2 से भाग देंगे तो 2 कट जाएगा, मिलेगा √3 और √3 से 1 में गुना करेंगे तो √3 प्लस तो प्लस 1 से भाग देंगे तो मिलेगा 2√3 और 2√3 से 1 में गुना करेंगे तो 2√3 माइनस तो माइनस √3 से भाग देंगे तो √3 कट जाएगा, मिलेगा 2 और 2 दूना 4 बटा √3 2 और 1 का भी हम एलसीएम करेंगे तो मिलेगा 2√3। √3 से भाग देंगे तो √3 कटेगा, मिलेगा 2, तो 2 दूना 4 प्लस तो प्लस 2 से भाग देंगे 2 कट जाएगा, मिलेगा √3, तो √3 से 1 में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा √3 प्लस तो प्लस 1 से भाग देंगे तो मिलेगा 2√3 और 2√3 से जब हम 1 में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 2√3। अब 2√3 से 2√3 को काट दीजिए तो अब मिला 1 √3 और 2 √3, तो 1 और 2 गो तो 3 √3 माइनस 4 बटा 4 1 √3 और 2 गो तो प्लस में 3 गो √3। अब हम इसे ऐसे लिख सकते हैं 3 √3 माइनस 4 बटा 3 √3 जोड़ 4। हम 4 को इधर कर दिए और 3 रूट को इधर कर लिए। अब यहां हम इसका हर का परिमेयकरण करेंगे। हर का परिमेयकरण। तो हर का परिमेयकरण के लिए 3√3 माइनस 4 बाई 3 √3 प्लस 4 है। तो जब हम हर का परिमेयकरण करेंगे तो ये प्लस है तो प्लस को माइनस करके और ऊपर भी 3 माइनस 4 से गुना करेंगे और नीचे भी 3 √3 माइनस 4 से गुना करेंगे। तो अब हम देख रहे हैं यहाँ भी 3 √3 माइनस 4, 3 √3 माइनस 4, तो ये हो जाएगा 3 √3 माइनस 4 का होल स्क्वायर बटा a plus B और a minus b, a plus b और a minus B होता है a square minus b का स्क्वायर। अब ये a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देते हैं तो हो जाएगा a square plus b square minus 2ab बटा 3 का स्क्वायर 9 और √3 का स्क्वायर 3, तो 9 तिया 27 माइनस 4 का स्क्वायर 16। अब 3 का स्क्वायर 9 और √3 का स्क्वायर 3, तो 9 तिया 27 जोड़ 4 का स्क्वायर 16 माइनस 2 तिया 6, 6 चौका 24 √3 बटा 27 में से 16 घटा लेंगे तो 7 से 6 गया 1 और 2 से हो जाएगा 11। अब 27 और 16, 7 6 13 के 3 हासिल 1, 3 और 1 4 माइनस 24 √3 बटा 11, ये हो गया हमारा आंसर। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5। 5 है तो 5 गुना cos 60, cos 60 का मान होता है 1/2, तो 1/2 स्क्वायर है तो स्क्वायर लिखेंगे, प्लस 4 गुना सेक 30 का मान 2/√3 होता है और स्क्वायर है तो स्क्वायर माइनस tan 45 का मान 1 होता है तो हम 1 का स्क्वायर लिखेंगे। साइन 30 का मान 1/2 का स्क्वायर प्लस cos 30 का मान √3/2 का स्क्वायर तो स्क्वायर लिखेंगे। 5 है तो 5 गुना 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4 जोड़ 4 गुना 2 का स्क्वायर 4 और √3 का स्क्वायर 3 माइनस 1 का स्क्वायर 1 बटा 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, √3 का स्क्वायर 3, 2 का स्क्वायर 4।
अब हम इसे हल करते हैं। 5 इक्यावन 5 बटा 4 जोड़ 4 चौका 16 बटा 3 माइनस 1 बटा 4, 4 का लघुत्तम 4 हो जाएगा। 4 से भाग देंगे तो मिलेगा 1 और 1 से 1 में गुना करेंगे तो 1, जोड़ 4 से 4 में भाग देंगे तो 1 और 1 से 3 में गुना करेंगे तो 3। अब हम इसके हर में 1 मान लेते हैं। 4 3 1 का एलसीएम करेंगे तो 4 3 का और 1 का एलसीएम हो जाएगा 12। अब 4 के से भाग देंगे 12 में तो मिलेगा 3, तो 3 पचे 15 जोड़ 3 से भाग देंगे 12 में तो 4, 16 चौका 64 माइनस तो माइनस 1 से भाग देंगे 12 में तो मिलेगा 12, तो 12 इक्यावन 12 बटा 3 और 1 4 बटा 4, 4 से 4 ये कट जाएगा। अब इसे जोड़ लेते हैं, 4 और 5 9, 6 और 1 7, माइनस 12 बटा 12, 9 से 2 गया 7 और 7 से 1 गया 6 बटा 12। ये हमारा हो गया आंसर। फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं आपको कैसा लग रहा है। Thank you.